एवरीवन, आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं नवंबर की vision ias monthly magazine. पहले भी मैंने स्टार्ट करी थी, फिर लेकिन आप देखिए ज़्यादा व्यूज़ व्यूज़ नहीं होने की वजह से मैंने उसको बंद कर दिया था, क्योंकि काफ़ी मेहनत लग रही थी इनको बनाने में। बट एक चीज़ है कि ये काफ़ी लोगों को पसंद आ रही है, जो भी मैंने समझाया, तो कई लोगों ने रिक्वेस्ट करी तो हम दोबारा स्टार्ट कर रहे हैं इसको करना, क्योंकि अगर कम लोगों को भी फ़ायदा हो रहा है, बट अगर फ़ायदा हो रहा है तो आई विल कंटिन्यू. तो स्टार्ट कर रहे हैं। हाँ, अगस्त और जो नवंबर से पहले की है, मैं कोशिश करूँगी कि वो भी हो जाए, बट नवंबर के बाद हम कंटिन्यू करेंगे मैगजीन्स। तो स्टार्ट करते हैं। पहला राज्य व्यवस्था और शासन देखेंगे, polity एंड गवर्नेंस। पहला टॉपिक है आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्गों के लिए आरक्षण, economically weaker section, EWS quota. देखिए, जैसे कि आरक्षण मिलता है, हम सब जानते हैं, एससी को मिलता है, एसटी को मिलता है, लेकिन फर्स्ट टाइम स्टार्ट किया गया कि जो आर्थिक रूप से कमज़ोर थे, मतलब जिनकी सैलरी बहुत कम थी, उन लोगों के लिए भी आरक्षण स्टार्ट किया गया, जिसको हम EWS quota बोलते हैं। अब देखते हैं कि इसके ये क्यों न्यूज़ में है। उच्चतम न्यायालय की संविधान पीठ ने 103वें संविधान संशोधन की वैधता को बरकरार रखा है। देखिए, जब भी कोई ऐसी चीज़ें होती है तो उन चीज़ों को चुनौती भी दी जाती है, जैसे कोई आ, मतलब आ, कोई संविधान संशोधन हुआ, कुछ भी हुआ, अधिनियम बना, उसको चुनौती दी जा सकती है। तो इसको भी चुनौती दी गई थी। तो जो सुप्रीम कोर्ट है उसकी जो संविधान पीठ होती है, उस आ, उसने क्या है 103वें जो संविधान संशोधन था उसकी वैधता को बरकरार रखा, मतलब ये सही है। उन्होंने बताया इस संशोधन के द्वारा शिक्षा और सरकारी नौकरियों में समान वर्ग जनरल कैटेगरी की आबादी में EWS को 10% आरक्षण दिया गया है। तो ये 103वां संविधान संशोधन क्या था? देखिए, इस संशोधन के द्वारा जो भी मतलब शिक्षा है या सरकारी नौकरी में जो मतलब जनरल कैटेगरी होती है उसको कोई आरक्षण नहीं मिलता है कहीं भी, ठीक है। लेकिन उनको, लेकिन जिनकी इनकम बहुत कम है उन्हें शिक्षा और सरकारी नौकरी में जनरल कैटेगरी की आबादी में EWS को 10% रिजर्वेशन दिया गया था इसमें आरक्षण। EWS के आरक्षण के बारे में देखिए, सिन्हा आयोग की सिफारिश के आधार पर EWS को आरक्षण प्रदान किया गया। इस आयोग ने एक सौ सॉरी, दो हज़ार दस में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की थी। अब ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ याद करने वाली है कि पूछ सकते हैं किसकी सिफारिश के आधार पर EWS को आरक्षण प्रदान किया गया था, तो सिन्हा आयोग की सिफारिश पर। ये नाम अच्छे से याद रख लीजिए और ये भी याद रख लीजिए कि 103वां संविधान संशोधन था। तो इस आयोग ने 2010 में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की थी। EWS आरक्षण आबादी के ऐसे वर्गों को प्रदान किया गया है जो अन्य पिछड़ा वर्ग, ओबीसी एवं अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, एससी एसटी वर्गों के अंतर्गत नहीं आते हैं। तो EWS आरक्षण मतलब ऐसे लोगों को दिया गया है, बता रहे हैं जो मतलब देखिए ओबीसी एससी एसटी को पहले से आरक्षण है, तो जिसमें नहीं आते, जो जनरल कैटेगरी में आते हैं उनको दिया गया। ऐसे वर्गों को यह आरक्षण प्रदान करने के लिए 103वें संविधान संशोधन अधिनियम 2019 के द्वारा संविधान के आर्टिकल 15 क्लॉज 6 एंड 16 क्लॉज 6 में जोड़ा गया।
तो देखिए ये आपको बहुत अच्छे से याद करना है कि कौन सा संविधान संशोधन अधिनियम था, एक सौ तीनवा, ठीक है, 2019 में किया गया था ये संशोधन। और आर्टिकल कौन सा, जो पंद्रह का क्लॉज सिक्स और सोलह का क्लॉज सिक्स इसमें फिर जोड़ा गया, ये भी बात बहुत अच्छे से ध्यान रखें, ठीक है। इधर देख लेते हैं साइड में एक सौ तीनवें संविधान संशोधन द्वारा संविधान में सम्मिलित अनुच्छेद पंद्रह छः, तो ये क्या है, ये अनुच्छेद पंद्रह चार और पंद्रह पाँच में पहले से उल्लिखित समुदायों और वर्गों के अलावा आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों की उन्नति के लिए विशेष प्रावधान करने में सरकार को सक्षम बनाता है। ये शैक्षिक संस्थानों में उनके प्रवेश से संबंधित है। तो देखिए जो देखिए पंद्रह चार और पंद्रह पाँच में जो पहले से दिए गए हैं जो वर्गों के बारे में, उनके अलावा उनको छोड़ के जो आर्थिक रूप से मतलब जिनकी इनकम बहुत कम है, कमज़ोर अन्य वर्गों की उन्नति के लिए सरकार क्या है, विशेष प्रावधान कर सकती है। इसमें ये जोड़ने के बाद ये शैक्षिक संस्थानों में उनके प्रवेश से संबंधित है। जो शैक्षिक संस्थान होते हैं मतलब एजुकेशन इंस्टीट्यूट, ठीक है, उन सब में प्रवेश से रिलेटेड है। आर्टिकल फिफ्टीन फोर और फिफ्टीन फाइव सामाजिक और शैक्षिक रूप से पिछड़े वर्गों, अनुसूचित जनजा अनुसूचित जाति जनजातियों से संबंधित है। तो जो पंद्रह चार और पंद्रह पाँच है वो किससे रिलेटेड है, सामाजिक और शैक्षिक रूप से पिछड़े वर्ग या एस सी एस टी से रिलेटेड है। अब सोलह छः की बात कर रहे हैं। यह अनुच्छेद सोलह चार में उल्लिखित समुदाय और वर्गों के अलावा आर्थिक रूप से कमजोर अन्य वर्गों की उन्नति के लिए विशेष प्रावधान करने में सरकार को सक्षम बनाता है। तो आ, मतलब जैसे मैंने आपको बताया कि जो S C S T O B C है उनके अलावा, ठीक है, जो सोलह चार में दिए हुए समुदाय, उनके अलावा जो आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग हैं, मतलब जिनकी इनकम वगैरह बहुत कम है, ठीक है, जिनको रिजर्वेशन नहीं है, उनके लिए विशेष प्रावधान करने में सरकार को ये आर्टिकल सक्षम बनाता है। यह नियुक्तियों में या पदों में आरक्षण से संबंधित है। पहला देखिए पंद्रह चार हमारा पंद्रह जो हमारा पाँच था, सॉरी छः, <laughs> वो रिलेटेड था शैक्षिक संस्थानों में प्रवेश से, ठीक है, ये याद रखिए। और सोलह छः जो है वो नियुक्तियों पदों में आरक्षण से संबंधित है, ये बात ध्यान रखिए। अनुच्छेद सोलह चार उन पिछड़े वर्गों के आरक्षण से संबंधित जिनका राज्य की नज़र में सेवाओं में पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं है। ये याद रखिए सोलह चार है वो उन पिछड़े वर्गों के आरक्षण से रिलेटेड है जिनका राज्य की नज़र में सेवाओं में पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं है, ठीक है। तो ये बात हो गई हमारी आर्टिकल की, कौन से जोड़े गए याद रखिए। यह अधिनियम केंद्र और राज्य सरकार दोनों राज्य दोनों सरकारों को EWS को आरक्षण प्रदान करने की शक्ति देता है। तो इससे क्या होगा, जो केंद्र सरकार है, जो राज्य सरकार है, वो तो क्या है, EWS को आरक्षण दे सकती है इसके बाद, ठीक है। हालांकि इस अधिनियम के तहत राज्य सरकार ये निर्णय लेने के लिए स्वतंत्र है कि राज्य सरकार की नौकरियों में नियुक्ति और राज्य सरकार के शैक्षिक संस्थाओं में प्रवेश के लिए EWS को आरक्षण दिया जाए या नहीं। अब देखिए बता रहे हैं कि इस अधिनियम में एक और प्रावधान है कि जो राज्य सरकारें होती हैं, मतलब स्टेट में जो हमारी सरकारें होती हैं, उनको ये मतलब स्वतंत्रता है, इंडिपेंडेंस है कि वो अपनी राज्य सरकार की नौकरियों में या राज्य सरकार के शैक्षिक संस्थान है उनमें EWS को आरक्षण दे या नहीं, वो उन पर डिपेंड करेगा, उनकी स्वतंत्रता है इसमें, ठीक है। EWS की उन्नति के लिए प्रावधान करने हेतु सरकार को समर्थ बनाने के लिए इस अधिनियम द्वारा संविधान के अनुच्छेद पंद्रह में संशोधन किया गया है।
तो EWS जो होते हैं मतलब Economically weaker section की उन्नति के लिए प्रावधान करने हेतु मतलब सरकार को समर्थ बनाए, मतलब सरकार ऐसा काम कर सके इसके लिए संविधान अनुच्छेद पंद्रह में संशोधन किया गया है, मैंने आपको अभी बताया साइड में, ठीक है। इसके अलावा शैक्षिक संस्थान में प्रवेश के लिए इस प्रकार के वर्ग हेतु दस परसेंट तक सीटों को आरक्षित किया जाएगा। तो पंद्रह छः जोड़ा गया, मैंने आपको बताया। तो इसमें क्या होगा कि जो भी शैक्षिक संस्थान है, इसे याद रखिए, पंद्रह जो है वो शैक्षिक संस्थान से रिलेटेड है। ऐसे याद कर लीजिए आप पंद्रह साल में कॉलेज चले गए थे, ठीक है, तो आपको थोड़ा सा याद रहेगा। शैक्षिक संस्थानों में प्रवेश के लिए इस प्रकार के वर्गों हेतु मतलब जो भी है उनको दस परसेंट तक सीटों में आरक्षण मिलेगा। इस प्रकार का आरक्षण अल्पसंख्यक शिक्षण संस्थानों पर लागू नहीं होगा। जो अल्पसंख्यक जो माइनॉरिटीज़ के जो शिक्षण संस्थान होते हैं उन पर ये लेकिन लागू नहीं होगा। इस अधिनियम के माध्यम से अनुच्छेद सोलह में भी संशोधन किया गया। इसके तहत सरकार नागरिकों के आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए सभी पदों पर दस प्रतिशत तक आरक्षण का प्रावधान कर सकती है। तो आपको अभी बताया कि सोलह छः जोड़ा गया, उसमें मतलब आर्टिकल सिक्सटीन में संशोधन किया गया। इसके तहत क्या है, सरकार जो है वो आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग के लिए सभी पदों पर, ठीक है, जितने भी पद होते हैं उन पर दस परसेंट तक आरक्षण दे सकती है। EWS आरक्षण एस सीज, एस टीज और ओ बी सीज को मिले आरक्षण के अतिरिक्त है, ठीक है, इनको जो मिलता है उसके अतिरिक्त है EWS का आरक्षण। अब ये साइड में देखते हैं, इंदिरा साहनी वाद 1992 उच्चतम न्यायालय के निर्णय के मुख्य बिंदु क्या थे। नागरिकों के पिछड़े वर्ग की पहचान जाति व्यवस्था के आधार पर की जा सकती है, लेकिन केवल और विशेष रूप से आर्थिक मानदंडों के संदर्भ में पहचान नहीं की जा सकती, ठीक है। ये बोलना है कि जो नागरिकों के जो पिछड़े वर्ग हैं, ठीक है, उनकी पहचान जाति व्यवस्था के आधार पर की जा सकती है कि कौन-कौन पिछड़े हैं, लेकिन केवल और विशेष रूप से आर्थिक मानदंडों के संदर्भ में पहचान नहीं की जा सकती है। मतलब ये बता रहे हैं कि मतलब इकोनॉमिकली अगर मान लीजिए किसी की इनकम कम है, इसके आधार पे पहचान नहीं की जा सकती, इसमें ये बोला गया था। आरक्षण पचास परसेंट से अधिक नहीं दिया जा सकता, मतलब किसी भी हालत में पचास परसेंट से ज़्यादा रिजर्वेशन नहीं हो सकता है। क्रीमी लेयर को पिछड़े वर्गों से बाहर रखा जाएगा, ठीक है। जो क्रीमी लेयर हो गए हैं, मतलब ऑलरेडी बहुत अच्छे पदों पे हैं, बहुत अच्छी सैलरी है, ठीक है, उनको जो है पिछड़े वर्गों से बाहर रखा जाएगा। ये सब बात हुई थी इंदिरा साहनी वाद में। EWS आरक्षण के लिए योग्यता क्या है? कोई व्यक्ति जो S C, S T, O B C के लिए किए गए आरक्षण प्रावधानों के अंतर्गत नहीं आता है तथा जिनके परिवार की सकल वार्षिक आय आठ लाख रुपए से कम है, मतलब वो जो S C, S T, O B C में नहीं आते हैं वो लोग, और जिनकी पूरी साल की जो इनकम है वो आठ लाख रुपए से कम है, वो EWS में आते हैं। EWS आरक्षण के तहत निम्नलिखित को शामिल नहीं किया जाएगा। अब इसमें कौन शामिल नहीं हुआ? जिनके पास पाँच एकड़ कृषि भूमि है, अगर किसी के पास पाँच एकड़ कृषि भूमि है तो वो EWS में नहीं आएगा। जिसके पास एक हज़ार वर्ग फुट या का एक आवासीय फ्लैट है, ठीक है, जिनके पास जो है एक हज़ार वर्ग फुट का एक आवासीय मतलब रहने के लिए फ्लैट है, या जिनके पास अधिसूचित नगर पालिकाओं में सौ वर्ग गज और उससे अधिक या अन्य क्षेत्रों में दो सौ वर्ग गज का आवासीय भूखंड है, ठीक है।
मतलब अनुसूचित जो नगर पालिका है उनमें सौ वर्ग गज और उससे अधिक या अन्य क्षेत्रों में दो सौ वर्ग गज का आवासीय भूखंड है, मतलब ज़मीन है उनकी, ठीक है, ये बात कर रहे हैं। तो आप ये याद रख लीजिए। इसके बाद ये मतलब तीन चीज़ें हैं जिनके अगर हैं तो उनको EWS आरक्षण नहीं मिल सकता। अब देखते हैं उच्चतम न्यायालय के निर्णय के प्रमुख बिंदु, जनहित अभियान बनाम भारत संवाद। तो एक ये जो अभी था जनहित अभियान बनाम भारत संवाद, इसमें उच्चतम न्यायालय के क्या महत्वपूर्ण बिंदु थे? केवल आर्थिक मानदंडों के आधार पर आरक्षण संविधान के मूल ढांचे का उल्लंघन नहीं करता है। तो ये बोल रहे हैं कि अगर आ, किसी को आर्थिक मतलब अगर मान लीजिए उसकी इनकम कम है, आर्थिक मानदंडों के आधार पर किसी को आरक्षण दिया जाता है तो संविधान के मूल ढांचे का उल्लंघन नहीं करता है, ठीक है, ये बात इसमें कही गई। उच्चतम न्यायालय का पहले का फैसला कुछ हद तक सामाजिक और आर्थिक रूप से पिछड़े वर्गों, ठीक है, एस सी बी सी को प्रदान किए गए आरक्षण तक ही सीमित है। इस फैसले में कहा गया कि आर्थिक मानदंड पिछड़ेपन के निर्धारण का एकमात्र आधार नहीं हो सकता है। देखिए ये बोल रहे हैं कि जैसे जो मैंने आपको भी इंदिरा साहनी वाद वाला बताया था कि जो उच्चतम न्यायालय ने जो पहले का फैसला दिया था वो कहा था कि कुछ हद तक जो है आर्थिक और सामाजिक रूप से जो पिछड़े वर्ग थे, socially and economically backward classes थी, उनको प्रदान किए गए आरक्षण तक ही सीमित था पहले का फैसला, ठीक है। और इसमें कहा गया था कि मतलब आर्थिक मानदंड पिछड़ेपन के आधार के निर्धारण का एकमात्र आधार नहीं हो सकता। मतलब हम सिर्फ आर्थिक मानदंड मतलब वही इनकम कम के आधार पर आ, नहीं किसी को आ, मतलब पिछड़ेपन के उसका निर्धारण कर सकते हैं, ये बोला गया था, ठीक है। सिर्फ मतलब कहने का मतलब कि सिर्फ आ, उसकी इनकम देखकर हम नहीं बोल सकते कि वो पिछड़ा है, सिंपल वर्ड्स में, ठीक है। तो पहले फैसला उन्होंने इससे अलग दिया था। साथ ही EWS को एक अलग और विशेष श्रेणी माना गया। अब जो है EWS को एक अलग और विशेष श्रेणी माना गया। S C S T S C B C का अपवर्जन उचित वर्गीकरण का एक हिस्सा है, ठीक है। साथ ही ये दोहरे लाभों से बचने के लिए भी आवश्यक है। जो एस सी एस टी है वो क्या है, सोशली और इकोनॉमिक बैकवर्ड क्लास का अपवर्जन, ठीक है, उचित वर्गीकरण का हिस्सा है। ये बोल रहे हैं कि एस सी एस टी या S P S C B C का जो वर्जन है वो उचित वर्गीकरण का एक हिस्सा है। साथ ही ये दोहरे लाभों को बच लाभों से बचने के लिए भी आवश्यक है, ठीक है। इसके अलावा निजी शिक्षण संस्थानों में एक अवधारणा के रूप में आरक्षण से इनकार नहीं किया जा सकता है, ठीक है। इसके अलावा ये बोल रहे हैं 1992 में इंदिरा साहनीवाद में निर्णय किया गया था कि आरक्षण 50 परसेंट से अधिक नहीं हो सकता। ये बोल रहे हैं कि इंदिरा साहनीवाद में इन्होंने कहा था कि आरक्षण जो है मैंने आपको बताया कि पचास परसेंट तक ही सीमित रहेगा, उससे ज़्यादा आरक्षण नहीं देंगे। किंतु इस निर्णय को आने वाले सभी समयों के लिए कठोर और अनुलग्नीय नहीं घोषित किया गया था। मतलब ये नहीं कहा गया था कि मतलब इसको ये एकदम ऐसा ही होगा, कठोर है, ठीक है, ये निर्णय एकदम। इसके अतिरिक्त यह निर्णय केवल S C S T S C B C O B C समुदायों पर ही लागू हुआ था, सामान्य वर्ग पर नहीं। तो ये केवल मतलब ये जो समुदाय आते हैं उन्हीं पर लागू हुआ था ये पचास परसेंट वाला, सामान्य वर्ग पर नहीं।
अब देखिए इस निर्णय का क्या महत्व रहा। सकारात्मक कार्रवाई की राजनीति को नया रूप देता है। EWS quota आरक्षण संबंधी चर्चा को जाति आधारित आरक्षण के पक्ष में रहे मंडल आयोग से परे ले जाता है, ठीक है। तो इसमें ये बोल रहा है कि एक पॉजिटिव चीज़ है ये, सकारात्मक कार्रवाई की राजनीति, ठीक है, मतलब पॉजिटिव काम करना एक तरीके से कि राजनीति को नया रूप देता है, मतलब सकारात्मक कार्रवाई करना। EWS quota आरक्षण देखिए हमेशा बोलते हैं कि ये जाति आधारित आरक्षण मिलता है तो उससे ये परे ले जाता है, उसके अलग है, ठीक है। आरक्षण संबंधी चर्चा को जाति आधारित आरक्षण के पक्ष में रहे जो मंडल आयोग था उससे परे ले जाता है, ठीक है। मतलब मंडल आयोग जाति आधारित आरक्षण के उसमें था, ठीक है। हालाँकि जाति पिछड़ेपन के निर्धारण के लिए एक प्रमुख कारक हो सकती है, किंतु न्यायालय ने केवल जाति के आधार पर पिछड़ेपन की पहचान करने को हमेशा हतोत्साहित किया है। ठीक है, कास्ट के आधार पर कह सकते हैं कि कोई पिछड़ा हो सकता है, ठीक है। तो मतलब ये बोल रहा है जाति जो है वो पिछड़ेपन के निर्धारण के लिए एक प्रमुख कारक हो सकती है, आ, लेकिन न्यायालय ने हमेशा कहा है कि जाति के आधार पर पिछड़ेपन की पहचान करना मतलब आ, पहचान करने को हमेशा उसने हतोत्साहित किया है। देखिए ऐसा नहीं है ना कि कोई आ, मतलब लोअर कास्ट है तो पिछड़ा है, ऐसा भी हो सकता है ना जो इंसान गरीब है वो भी पिछड़ा हो सकता है, हर तरीके से, उसे शिक्षा नहीं है, उसे जी और भी बहुत सी चीज़ें नहीं हैं। तो ये बोल रहे हैं कि सिर्फ जाति को नहीं मतलब एक मान सकते हैं आधार। राम सिंह और अन्य बनाम भारत संघ वाद जो था 2015 में उच्चतम न्यायालय ने पिछड़े वर्गों की गैर जाति आधारित पहचान की आवश्यकता का सुझाव दिया था। तो इस वाद में भी सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि जो पिछड़े वर्ग हैं उनकी गैर जाति आधारित पहचान, मतलब जाति को छोड़ के उनकी पहचान की जानी चाहिए। इसमें माना गया कि समाज में नए उभरते समूह की पहचान करने के लिए नई प्रथाओं, विधियों और मानदंडों को लगातार विकसित करना होगा। इन्होंने कहा कि देखिए चेंज तो करना ही होता है, तो जो नए समूह है मतलब उनकी पहचान करने के लिए हमें नई मतलब नई प्रथाएँ, नई विधि, मतलब नए मानदंड विकसित करने होंगे, मतलब अलग तरीके से देखना पड़ेगा, है ना। सामान्य वर्ग के गरीबों को उत्थान का प्रयास। EWS आरक्षण उन लोगों को आर्थिक न्याय प्रदान करता है जिन्हें आरक्षण जैसी सकारात्मक कार्रवाई का लाभ नहीं मिला है। तो देखिए ऑब्वियसली जो लोग मतलब वैसे पिछड़े नहीं है कास्ट वास्ट से, लेकिन मान लीजिए उनके गरीब हैं तो उनको भी क्या है न्याय प्रदान करता है जिन्हें आरक्षण जैसी सकारात्मक कार्रवाई का लाभ नहीं मिला। EWS आरक्षण के समर्थन समर्थकों ने तर्क दिया है कि संविधान के परिवर्तनकारी लक्ष्यों के अनुरूप है। तो ये जो इसका समर्थन करते हैं EWS का, तो वो कहते हैं कि संविधान के मतलब संविधान में भी आ, मतलब पॉजिटिव चेंज करना चाहिए, तो संविधान के परिवर्तनकारी लक्ष्यों के अनुरूप है। इसके अलावा आर्थिक मानदंड को जाति आधारित आरक्षण से दूर जाने की प्रक्रिया में पहला कदम माना जा सकता है। तो जो आ, मतलब आर्थिक आधार पे जो आ, मतलब <laughs> आरक्षण मिल रहा है वो जाति आधारित आरक्षण से दूर जाने की प्रक्रिया में पहला कदम है, ठीक है।
एक सेकेंड, ठीक है, इस वर्ग के साथ साथ जाति को ध्यान में रखकर इसके तहत विस्तृत दृष्टिकोण प्रस्तुत किया गया है। साथ ही इसके माध्यम से भारत की सकारात्मक कार्रवाई नीति को नया आकार देने का प्रयास किया गया है। तो ये भी देखिए, वर्ग के साथ साथ जाति भी को भी ध्यान रखें। इसके तहत एक विस्तृत दृष्टिकोण प्रदान किया गया, मतलब हमें एक लार्ज स्केल पे देखना चाहिए कि कौन पिछड़ा है, है ना। और इसके साथ ही जो भारत की सकारात्मक कार्रवाई नीति को, मतलब एक पॉजिटिव कार्रवाई, ठीक है, एक पॉजिटिव काम, इस तरीके से समझ लीजिए, सकारात्मक कार्रवाई नीति को नया आकार इसमें देने का प्रयास किया गया। EWS आरक्षण से संबंधित चिंताएँ क्या है? आरक्षण सामाजिक उत्थान के लिए एक पारंपरिक अवधारणा के रूप में आरक्षण का उद्देश्य वित्तीय सशक्तिकरण करना नहीं है, इसका उद्देश्य सामाजिक सशक्तिकरण करना है। इसका उपयोग गरीबी उन्मूलन उपाय के रूप में नहीं किया जा सकता, छात्रवृत्ति जैसे अन्य माध्यमों से गरीबी को दूर किया जा सकता है। अब देखिए, पॉजिटिव चीज़ भी बोल दी उसके बारे में, अब नेगेटिव चीज़ मतलब क्या क्या चिंताएं हैं। अब ये बोल रहे हैं कि आरक्षण मतलब वित्तीय सशक्तिकरण के लिए नहीं था, मतलब कि किसी को पैसों से मतलब ठीक करना, अगर वो <laughs> मैं सिंपल वर्ड्स में बताने की कोशिश करती हूँ, तो अगर मतलब पैसों से उसमें कुछ उसके पास कमी है तो वो करना नहीं था कि सबको मतलब सब वित्तीय सशक्तिकरण हो, ऐसा नहीं। इसका मतलब सामाजिक सशक्तिकरण था, मतलब जो लोग पिछड़े हैं समाज में, मतलब जैसे कि जाति आधार पर लोगों को नीचे नीची दृष्टि से देखा जाता है, तो ऐसा नहीं है, उनको सामाजिक सशक्तिकरण करना था, उन्हें भी ऊँचे पदों पर लाना, उन्हें भी शिक्षण संस्थानों में शिक्षा के लिए लाना, इस तरीके से सामाजिक सशक्तिकरण करना था। वित्तीय सशक्तिकरण इसका मतलब नहीं था आरक्षण का कि भाई सब मतलब अच्छे पैसों से मतलब फाइनेंशियली सब अच्छे हों, ऐसा नहीं था। इसका उपयोग गरीबी उन्मूलन, मतलब इसका आरक्षण का मतलब गरीबी उन्मूलन करना नहीं था, गरीबी उन्मूलन छात्रवृत्ति जैसे अन्य माध्यमों से किया जा सकता है। आरक्षण ऐतिहासिक रूप से वंचित वर्गों के पक्ष में किया गया एक प्रतिपूरक भेदभाव है। इसका उद्देश्य इन वर्गों के साथ हुए ऐतिहासिक भेदभाव के लिए सामूहिक उपचार प्रदान करना था, अतः इन्हें आर्थिक मानदंडों के आधार पर किसी योजना में परिवर्तित नहीं किया जा सकता है। तो देखिए, इतिहास में क्या किया गया, जो मतलब जाति आधार पर लोगों के साथ जो भेदभाव किया गया उस तो मतलब उसको दूर करना था, ठीक है, एक प्रतिपूरक भेदभाव था, समझ में आया। इसका इसका उद्देश्य इन वर्गों के साथ आ, मतलब इतिहास जो पहले उनके साथ बहुत ज़्यादा भेदभाव हुआ है उस उसके लिए एक सामूहिक उपचार प्रदान था, ठीक है, उपचार प्रदान करना इसका उद्देश्य। लेकिन आर्थिक मानदंडों के आधार पर किसी योजना में परिवर्तन नहीं किया जा सकता। सॉरी, तो मतलब अब इसको इस तरीके से नहीं चेंज किया जा सकता, ठीक है। हालांकि आर्थिक कोटा सब्सिडी सहित सार्वजनिक वस्तुओं तक पहुंच प्राप्त करने के लिए उचित उचित है अनुच्छेद पंद्रह, किंतु इसे आरक्षण अनुच्छेद सोलह तक विस्तारित नहीं किया जा सकता है, क्योंकि इस अनुच्छेद के अनुसार आरक्षण तभी दिया जा सकता है जब समुदाय का प्रतिनिधित्व अपर्याप्त हो।
ठीक है, अब आप समझिए ये बोल रहे हैं कि मतलब एक तरीके से मतलब हमें सामाजिक सशक्तिकरण करना था, आरक्षण का उद्देश्य वित्तीय सशक्तिकरण नहीं था। ये जो पुराने टाइम में भेदभाव हुआ था उसको दूर करने के लिए था। अब इसे आप आर्थिक मानदंडों के आधार पर मतलब किसी योजना में परिवर्तित नहीं कर सकते। अब फिर हालाँकि जो आर्थिक कोटा मतलब जो दिया जा रहा है वो सब्सिडी सहित सार्वजनिक वस्तुओं तक पहुँच प्राप्त करने के लिए तो उचित है आर्टिकल फिफ्टीन के अनुसार, किंतु इसे आरक्षण 2016 तक विस्तारित इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि इस अनुच्छेद के अनुसार आरक्षण तभी जाता है जब समुदाय का प्रतिनिधित्व अपर्याप्त हो। मतलब मान लीजिए कोई पद है, ठीक है, उस पद में क्या कौन लोग हैं सब, मतलब अगर जो ऊँची जाति के हैं वो लोग ज़्यादा है तो उनका प्रतिनिधित्व ज़्यादा हुआ, जो लोअर कास्ट है उनका प्रतिनिधित्व कम हुआ। तो आ, मतलब इसीलिए सोलह तक इसलिए विस्तारित नहीं कर सकते हैं क्योंकि इस अनुच्छेद के अनुसार आरक्षण तभी दिया जा सकता है जब समुदाय का प्रतिनिधित्व अपर्याप्त हो, ठीक है, केवल तभी दे सकते हैं, ये बोल रहे हैं। इसके अतिरिक्त जातिगत भेदभाव के विपरीत गरीबी आवश्यक रूप से एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक नहीं जाती है। जैसे मतलब देखिए जो जाति आधारित भेदभाव होता है वो लंबे टाइम तक चलता है, लेकिन गरीबी ज़रूरी नहीं है एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी जाए। मान लीजिए एक पीढ़ी में कोई अच्छा काम कर जाता है तो फिर सब लोगों की फाइनेंशियली स्थिति अच्छी हो जाती है। अब देखिए समानता के सिद्धांत का उल्लंघन करता है। ओ बी सीज या एस सीज एस टी समुदाय को ई डब्ल्यू से बाहर करने से खुली प्रतियोगिता के अवसरों का लाभ उठाने की उनकी पात्रता में समानता का स्पष्ट उल्लंघन उल्लंघन होता है। अब देखिए अगर मान लीजिए बोल रहे हैं कि O B C S C S T समुदाय है, अगर उन्हें ई डब्ल्यू एस से बाहर कर दें, मतलब उनको नहीं देखे कि वो Economically weaker section है, तो ये जो खुली प्रतियोगिता के अवसरों का लाभ उठाने की उनकी पात्रता में समानता का उल्लंघन होता है, ये यहाँ बोल रहा है, इसमें समानता का उल्लंघन हुआ। हाल में के निर्णय में अल्पमत वाले न्यायाधीशों का विचार था कि इस तरह का अपवर्जन मनमाना और भेदभावपूर्ण है। ये वास्तव में S C S T O B C को उनके आवंटित आरक्षण कोटे के भीतर ही सीमित कर देता है। ठीक है, तो इसमें बता रहे हैं कि जो मतलब निर्णय में देखिए सारे न्यायाधीश एक बात तो नहीं बोलते, तो जो अपोजिट बोल रहे थे उन्होंने कहा कि इस तरह का अपवर्जन जो है इनको हटाना, मतलब ऐसे इस कोटे से एक मन मनमाना भेदभावपूर्ण है, क्योंकि क्या है ये जो एस सी एस टी जो ओ बी सीज है उनको जो मतलब जो उनको आरक्षण कोटा मिला है उसके भीतर ही उन्हें सीमित कर देता है, ये यहाँ पे ये बोल रहे थे। अन्य आय मानदंडों के साथ समस्या, आठ लाख रुपए प्रतिवर्ष की आय मानदंड पर पहले से ही सवाल उठाया जा चुका है। इसका कारण यह है कि इस मानदंड से सामाजिक रूप से उन्नत वर्ग भी इसके दायरे में आ जाएँगे। तो ये बोल रहे हैं कि आठ लाख इनकम मतलब ठीक होती है, ठीक है, तो इससे क्या है जो उन्नत वर्ग भी है वो भी इसमें आ जा रहे हैं। ये ध्यान दिया जाना चाहिए कि आयकर रिटर्न दाखिल करने से केवल उन लोगों को छूट दी जाती है जिनकी कर योग आय ढाई लाख रुपए से कम है। मतलब अगर किसी की जो पूरे साल की इनकम है वो ढाई लाख रुपए से कम है तो वो उन्हें आयकर रिटर्न भरना पड़ता है, तो वो उससे तो उन्हें छूट दी जा रही है, लेकिन आठ लाख तक वाले को आप आरक्षण दे रहे हैं, यहाँ पे ये बात है। इसके अलावा वार्षिक आय की निर्धारित सीमा राष्ट्रीय स्तर की औसत वार्षिक आय प्रति व्यक्ति आय से बहुत अधिक है।
ये बोल रहे हैं जो वार्षिक आय की जो निर्धारित सीमा है वो राष्ट्रीय स्तर की औसत वार्षिक प्रति व्यक्ति आय से बहुत अधिक है। जो हमारी राष्ट्रीय स्तर की औसत वा, वार्षिक प्रति व्यक्ति आय है ये उससे बहुत ज़्यादा है, ठीक है। इस प्रकार जनसंख्या का एक बड़ा वर्ग इसमें शामिल हो जाता है, मतलब काफ़ी सारे लोग इसमें आ जा रहे हैं। इसके अतिरिक्त प्रत्यक्ष आय पर डेटा की कमी और अनुचित आय घोषणाओं की संभावना से प्रभावी कार्यान्वयन में अतिरिक्त बाधा उत्पन्न हो सकती है। इसके अलावा क्या है, लोगों की इनकम, अभी देखिए बहुत कम लोग इनकम टैक्स देते हैं हमारे इंडिया में, ऐसा नहीं है उनके हो सक मतलब एक तरीके से क्या है कि डेटा की कमी है कि किसकी क्या इनकम है, और लोग बताते भी नहीं हैं, आय घोषणा नहीं करते हैं, तो इसके कारण भी इसमें दिक्कत आ सकती है। लोक लुभावनवाद का साधन, आलोचनाओं ने EWS आरक्षण की राजनीतिक प्रकृति की ओर भी संकेत किया है। इस कदम से राजनीतिक रूप से सामाजिक तनाव बढ़ने की संभावना है। तो ये भी बोलते हैं कि ये ना मतलब अपने वोटिंग के लिए जो राजनीतिक दल है वो करते हैं। इसके कदम से मतलब क्या है कि सामाजिक तनाव बढ़ सकता है लोगों के बीच। हाल ही के निर्णयों में अल्पमत के दृष्टिकोण पर प्रकाश डाला गया है। उनके अनुसार पचास परसेंट आरक्षण की निर्धारित उच्च सीमा के उल्लंघन की अनुमति देने से भविष्य में भी इस प्रकार के उल्लंघन की संभावना उत्पन्न हो जाएगी। साथ ही इससे वर्गीकरण में भी बढ़ोतरी होगी। तो ये बोल रहे हैं कि अगर आप ऐसा करते रहेंगे तो जो पचास परसेंट आरक्षण की सीमा का उल्लंघन आगे भी होता रहेगा, मतलब पता चले नाइन्टी या हंड्रेड परसेंट आरक्षण ही है, ये वाली बात भी हो सकती है आगे जाके, और और भी वर्गीकरण हो सकते हैं, मतलब और भी लोगों को ऐसी आरक्षण के दायरे में लाया जा सकता है। आगे की राह क्या है? अपेक्षित लाभार्थियों की पहचान करने के लिए दिशा निर्देश, वास्त-, सर्वाधिक वास्तविक लक्ष्य समूहों की पहचान करने के लिए अधिक विस्तृत डेटा और दिशा निर्देश महत्वपूर्ण है। इससे यह सुनिश्चित करने में मदद मिलेगी कि अत्यंत जरूरतमंद व्यक्तियों को इस नीति का लाभ मिल सके। सबसे बड़ी बात है, ये कह रहे हैं कि हमें एक विस्तृत मतलब एक डेटा बनाना चाहिए लोगों के लिए, लोगों का, और मतलब अच्छे से जिनको ज़रूरत है उनकी पहचान करनी चाहिए, ताकि वो जो लक्ष्य मतलब वास्तविक लक्ष्य समूह की पहचान करे उन्हें ही लाभ मिले इसका, ठीक है। मतलब अत्यंत ज़रूरत व्यक्ति को इस नीति का लाभ मिले। ऐसा नहीं है कि जो अच्छे खासे कमा रहे हैं, सब कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने अपनी आय की घोषणा नहीं किया, उन्हें भी लाभ मिल रहा है, इस तरीके से नहीं हो। साथ ही सरकार को सभी समुदायों के लिए EWS आरक्षण उपलब्ध कराने और आय मानदंडों को निर्धारित सीमा से बहुत कम रखने पर विचार करना चाहिए। इससे आयकर स्लैब के समान स्तर पर ध्यान रखा आ, जा सकता है। इसका ये बोल रहे हैं कि EWS जो है वो सबके लिए होना चाहिए, यहाँ पे बोल रहे हैं, मतलब एस सी एस टी सारे समुदायों के लिए होना चाहिए। और जो है आय मानदंड है वो कम होने चाहिए, मतलब आठ लाख बहुत ज़्यादा इनकम है यहाँ बोल रहे हैं, आ, कम होना चाहिए। इस, इसके इसे आयकर स्लैब के समान स्तर पर रखा जा सकता है। सतत विकास, पिछड़ेपन को शामिल करने के लिए वैचारिक ढांचे को लगातार विकसित करने की आवश्यकता है। इससे यह सूचित किया जा सकता है कि सकारात्मक कार्रवाई कहीं अधिक समावेशी हो। देखिए एक है कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट करना है, पिछड़ेपन को शामिल करने के लिए वैचारिक ढांचे को लगातार विकसित करने की आवश्यक है, जिससे यह सुनिश्चित किया जा सके कि सकारात्मक सकारात्मक कार्रवाई कहीं अधिक समावेशी हो, मतलब आ, मतलब और सोच समझ के और ढंग से चीज़ करनी चाहिए, ठीक है।
जिससे क्या है कि अधिक समावेशी हो, मतलब कि ज़्यादा, मतलब कि कहने का मतलब है कि जो ज़्यादा गरीब, मतलब जो ज़्यादा पिछड़े लोग हैं उन्हें ज़्यादा इसका लाभ मिल सके हर किसी को मिलने के बजाय, ठीक है। अधिक समावेशी हो, ज़्यादातर लोगों को इस तक पहुंच हो सके। एंड जब निजी क्षेत्र में अधिक नौकरियों का सृजन हो रहा है तो रोजगार को बढ़ाने पर ध्यान केंद्रित करने वाली नीतियाँ EWS के लिए बेहतर काम करेंगी। अब ये बोल रहे हैं कि देखिए प्राइवेट सेक्टर में अधिक नौकरियों का सृजन हो रहा है तो रोजगार को बढ़ाने पर केंद्रित नीतियाँ होनी चाहिए, EWS के लिए बेहतर काम करेंगे, ठीक है। तो ये बोला है रोजगार को बढ़ाने पर ध्यान केंद्रित करने वाली नीतियाँ होनी चाहिए जो मतलब एम्प्लॉयमेंट बढ़ाए, इस नीतियाँ EWS के लिए बेहतर काम करेंगी। ये सरकार को समान रूप से शैक्षिक संस्थानों की गुणवत्ता में सुधार करने पर भी ध्यान देना आवश्यक है। इसमें कुछ चुनिंदा संस्थानों में आरक्षण की मांग कम हो पाएगी। मतलब एक तो वो है कि जो हमारे एजुकेशन इंस्टीट्यूट है, शैक्षणिक संस्थान है, उनकी गुणवत्ता में सुधार लाना चाहिए, ठीक है, मतलब अच्छी क्वालिटी के होने चाहिए। अब जब रैंकिंग आती है तो देखिए कितने कम इंडियन इंस्टीट्यूट जो रैंकिंग में आते हैं अच्छी वाली में, तो मतलब इनकी गुणवत्ता में सुधार करने पे ध्यान देना चाहिए ताकि आरक्षण की जो मांग है वो कम हो पाए, ठीक है। तो ये यहाँ पर हमारा ख़त्म होता है। मतलब मेन ये थी कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि ये सही है EWS आरक्षण, इसको बरकरार रखा जाएगा, इसकी वजह से ये पूरा था। अब आप इसके पॉजिटिव नेगेटिव पॉइंट देख सकते हैं, कभी आंसर राइटिंग में एक बार खुद से लिख कर देखिए। बाकी का हम देखते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.